आप सभी का जो इतना प्यार मिल रहा है उसके लिए तहे दिल से आप सभी का धन्यवाद और आज मैं आपको बताऊंगा कि इस तरी को वशी करण करने के लिए ऐसा कौन सा उपाय है या ऐसा टोटका है जो एक बार में ही ऐसा काम कर जाए कि मज़ा आ जाए तो वशी करण के मामले में सबसे ज़्यादा जो देखे जानी वाली चीज़ है वो आपके पास उसकी कोई न कोई वस्तु होनी चाहिए या कोई चीज होनी चाहिए जैसे की कोई कपड़ा, फोटो, रुमाल, इत्यादी आप बहुत आसानी से भी वशी करण कर सकते हैं और जटिल पर करिया करके भी वशी करण कर सकते हैं इस्लामिक तोर पे भी वशीकरन होता है और हिंदु धर्म के अकॉर्डिंग भी आप वशीकरन कर सकते हैं और बहुत से ऐसे चीज़े हैं जिनको केवल रखने से ही लोग अपने आप आपके तरफ अट्रैक्ट होने लगते हैं बहुत से लोग ऐसे चाहते हैं कि जो फिल्म इंडस्ट्री में होते हैं या जो कैमरे के सामने आना चाहते हैं जो ऐसा चाहते हैं कि लोग हमारी तरफ आकरशित हो जाएं या भीड लगे जहां पर भी हम जाएं तो उन लोगों को मैं कहना चाहूँगा कि वो अपने सबसे जो अनामे का उंगली होती है जिसमें रिंग फिंगर पहनते हैं उसमें एक जरकन धारन कर लीजिए तीन रत्ती का हो कम से कम और उसको सुबह चार बच की पंदरा मिनट पे धारन करना है ये थी आकर्शन के लिए कुछ टिप्स दी थी मैंने आपको जिससे कि लोग आपकी तरफ आकर्शित होंगे यदि आपके पती या फिर आपकी गल्फरेंड है जो आपसे मान नहीं रही बार बार दूर हो जाती है तो आपको एक काम करना है सिंपल सा उपाय है कोई भी जत्तु जहत नहीं करनी पड़ेगी सिर्फ एक उसकी फोटो ले लीजिए और उसको तीन बार मोड़ दीजिए मतलब कि उसके जो फोटो है उसके तीनों कोनों को मोड़ दीजिए एक कोना सिंपल रहने दीजिए इसे जगह पर गिठान लगाए घास की जहांपर उसके ऊपर से कोई ना चला जाए, वो सुरकशित रहे या कोई कुटा या पशुर उसके उपर मुत्र भी सरजन ना कर दे, तो ऐसे जगह पे ना हो किसी दूर जंगल में ऐसे जगह पे जहां पे कम ही लोग जाते हूं या जानवर भी कम जाते हूं तो ऐसे बहुत से जगह होती हैं तो ऐसे जगह पे दो घास के नॉर्मल हरे पत्तों को गांट लगा दीजिए और आप समझ लिए आपकी इच्छा पूरी हो गई अब आप अगर ये बोलेंगे कि मुझे तो हेलकॉप्टर लेना है और मैं गिठान लगा दूँ या गांट लगा दूँ तो देखे ये तो मुर्खता वाली बात हो गई आपको उस परकार की इच्छा मांगनी है जैसे जो पूरी हो सके जैसे वशी करन हो सके आपका कुछ गुम हुआ है वो मिल जाए जो साथ ही चाहिए वो मिले कुछ पैसे उधार है वो दे दे इस परकार कि आप इच्छा मांग सकते हैं एक और उपाय बताता हूँ रात को जैसे ही बारा बज़ते हैं अपने इच्छा मांगने शुरू कर दो अलारम लगा दो रात के बारा बज़े का जैसे ही बारा बज़ते हैं सिर्फ बारा बज़े आपको अपने इच्छा एक पर मांगने ही मन में और कुछ भी नहीं करना ये जो मैं आपको उपाय बता रहा हूँ, ये बहुत ही अचंबित कर देने वाले उपाय हैं, इतना असरदार इनका असर होता है, लेकिन ये तभी काम करते हैं जब आपका पूर्णत विश्वास होता है, और मैं तो यही कहूंगा कि उस परमपिता परमेश्वर की शक्ति को क मास या मीट अंडा खाते हैं, तो प्रियास करें कि इसे ना खाएं, इसे खाने से हमारे अंदर एक उत्तेजना पैता होने लगती है, धीरे धीरे हमें गुस्सा ज़्यादा आता है, और बोडी में भी बहुत सारी ऐसी चीज़े होने लगते हैं जो कि अच्छा नहीं होता, हाला कि मेडिकल साइंस के नजरी से देखा जाए, तो ये खाना अच्छा है, लेकिन मैं आपको फिर भी मना करूंगा, क्योंकि जो जोतिश है, वो मेडिकल साइंस से कहीं आगे है, और आप ये ना खाएं, तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन बहुत ज जरूरी है, आपको ये खाना ही आपको बिना नहीं रह सकते, तो फिर मैं कुछ नहीं कहूंगा इस विशह में, यदि आप चाहते हैं कि आपके अंदर भी शांत स्वभाव पैदा हो, आपके मन में जो विचार आते हैं, वो शांत हो जाएं, या आप किसी प्रकार की समस्या से जूंज रहे हैं, या कुछ पाना चाहते हैं, तो इन चीजों से धीरे धीरे आप दूर हो जाएं, और अपने इश्ट का नाम लीजिए, या जो भी आप जिसको भी मानते हैं, उसको याद करना शुरू कर दीजिए, जरूरी नहीं है कि मैं शिब को मानू या मैं पारवत जिसको भी आप मानते हैं, उसकी उपर ध्यान लगाएए, और हमेशा याद रखेगा कि अगर हम उनका ध्यान लगाएंगे, तो वो भी हमारा ध्यान करेंगे, अगर तुम भगवान को याद करोगे, तो भगवान भी तुम्हें याद करते हैं, और यदि आप सही तरीके से meditation करें तो आपको जिन्दगी में वशी करने या ऐसे किसी उपाय की जरूत नहीं पड़ेगी क्योंकि जो चीज़ आप सोचेंगे या आपको जो भी चाहिए होगा वो अपने आप आपको मिलने लगेगी यह ठीक उसी परकार है जिस परकार से जो पिता होता है उसको पता होता कि बच्चे को क्या चाहिए उसको बोलने के जरूत नहीं पड़ती और हम सब उस परमपिता परमात्मा के बच्चे हैं तो हम ही क्या चाहिए हमारे लिए क्या अच्छा है यह उसे सब पता है बस अपने आपको थोड़ा सा पॉजिटिव रखने की कोशिश कीजिए क्योंकि जब आप पॉजिटिव होंगे तो बहुत कुछ बदलना शुरू हो जाता है जिन्दगी में ऐसे बहुत सारी ऐसे करडिशन होती है कि इनसान चाहकर भी पॉजिटिव नहीं रह पाता लेकिन फिर भी आप जरूर पॉजिटिव रहिए और जितना हो सके अपने आपको सकारात्मक उर्जा के इर्द इर्द रखिए घर में एक सॉल टैम रखिए और अगर आपको डॉग्स अच्छे लगते हैं तो वो भी पा लिए उनसे भी बहुत सकारात्मक उर्जा का संचार बना रहता है घर में और मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आप यूटिव पे सर्च करते हैं अपने या मान लीजी आपको कोई समस्या है या कोई प्रॉब्लम है और आप उसके बारे में सर्च करते हैं यूटिव पे तो सोच समझ कर ही ने लीजी क्यूंकि आप जानते ही हैं यूटिव पे बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको सिर्फ लोगों के विश्वास के साथ खेलना आता है और वो कुछ नहीं करते तो आप यदि कहीं पर भी जाते हैं या किसी भी वीडियो को देखते हैं तो जरा उसके चानबीन कीजिए और देखे उसके बारे में पढ़िए या फिर जहां से आपको जानकारी मिले उसके बाद अपना निना दीजिए और ये जो मेरी वीडियो होती है इससे रिलेटिड आप कोस्टिन पूछ सकते हैं मैं मना नहीं कर रहा हूँ लेकिन वाहियात कोस्टिन मत पूछिएगा क्योंकि अधिकतर लोगों को पता नहीं क्या हो गया है वो ऐसे कोस्टिन पूछते हैं कि जिनका कोई मतलब ही नहीं बनता लोग मुझसे बोलते हैं कि आई आपके जो मंत्रिये काम करेंगे काम करेंगे तभी तो डाले है ऐसे तो कोई डालेगा नहीं तो उसी प्रकार से आप देखिए मैंने पहले भी का था हर किसी के लिए हर सुख नहीं है इस अंसार में और कभी भी निराश मत हुईएगा और यदि आपको सच्चा विश्वास है अपने परमपिता परमात्मा पर या जिसको भी आप मानते हैं तो आपको कभी अकेला नहीं शोड़ेगा चाहे कैसी भी कंडिशन आ जाए किसे ने किसी माध्यम से वो आपको जरूर साथ देगा और ये कोई पड़ी लिखी बात नहीं है ये आजमाई हुई बात है बस आप इतना जान लीजीगा कि आपके जो बूल है जो आप बोलते हैं इस बहुत बड़ा फर्क पड़ता है इस फिजिकल वर्ल्ड में उमीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंदा रही होंगी और आप भरपूर लाब उठा रही होंगे और जो लोग मुझे से शिकायत करते हैं मैं उनको कहना चाहूँगा कि यदि आपको मेरी वीडियो अची नहीं लगती तो आप किसी और की वीडियो भी देख सकते हैं यदि कोई मंतर काम नहीं कर सकता आपके लिए या वो नहीं कर रहा काम तो हो सकता है उसमें भी आपका कोई ना कोई भला हो क्योंकि हमारे अंदर इतनी बुद्धी नहीं होती कि हम उस परमपिता के मास्टर प्लैन को जान सकें कि वो हमसे क्या करवाना चाहता है और इसी तरह से मैं वीडियो देता रहूंगा लेकिन मुझे चाहिए आप लोगों का धेर सारा साथ और प्यार और आप मुझे जो भी ये वीडियो में अप्लोड करता हूं इसको तुरंत शेयर लाइक कर दीजेगा और जो हमारा ये जो चैनल है इसको जल्दी से सब्सक्राइब करिए ताकि जादा से जादा लोगों को मदद मिल सकें बहुत लोग है ऐसा बहुत ऐसे लोग हैं जिनको आज मदद चाहिए माध्यम आप पनेंगे सिर्फ आपका एक छोटा सा डिसिजिजन बहुत लोगों की जिन्दगी बदल सकता है कहते हैं जहां न पहुंचे दवा वहां लगे दुआ तो अगर आप किसी की दुआ लेना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने फेस्बुक पेज़ पे या कहीं पर भी जहां पे लोग इसको देख सकें और वो हम तक पहुंच सकें जादा से मैं ना लूँ आपका इसलिए इस वीडियो को मैने इतना ही बनाया है और आप कमेंट में लिख सकते हैं जिस भी टॉपिक के उपर अगली वीडियो चाहते हैं और अन्त में सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि अपने उपर और अपने परम्पिता परमात्मा पे भरोसा रखे वो आपको कभी निराश्ट नहीं करेगा वो आपको सब कुछ देगा बस जरूरत है तो थोड़े से विश्वास की ओम नमस्षिवाई